Hello my dear students, welcome to Nidhi Science Academy आज हम पढ़ेंगे Fundamental Concepts in Organic Reaction Mechanism हमने अब तक पढ़ा था Isomorism अब हम पढ़ेंगे Fundamental Concepts in Organic Reaction Mechanism क्या होता है Organic Reaction में? रियक्टेंट्स होता है और प्रड़क्ट बनता है ठीक है जैसे की यह और गनिक मॉलीक्यूल सब्स्ट्रेट है ओके फिर उसके साथ अटेकिंग रियजेंट है एक अटेक करेगा उसके उपर वो भी रियक्टेंट है तो क्या बनेगा? एक intermediate बनेगा और उससे क्या बनेंगे? प्रड़क्ट्स एंड बाई प्रड़क्ट्स उससे क्या बनेंगे? प्रड़क्ट्स एंड बाई प्रड़क्ट्स तो यह हमारा फंड़मेंटल रियक्ट्स है कि कार्बन नए बन बनाएगा दूसरे रियक्टेंट के साथ और एक नया बन बनाके उसमें प्रड़क्ट्स और बाई प्रड़क्ट देगा और्गनिक रियक्ट्स में क्या होता है कि कोवेलेंट बन होता है न दो कार्बन एटम के या दूसरे अदर कार्बन एटम के वो ब्रोक होके वो तूटकर नया बन फॉर्म होता है नया बन फॉर्म होता है डिटेल स्टेज स् तो reactant transferred into product इसको बोलते है reaction mechanism इसको बोलते है हम reaction mechanism जिसमें क्या होगा जो reactant है वो product में convert होगा bonding से reactant reaction mechanism basic thing यह है और गनिक जो होते है reaction involved making and breaking of covalent bond ठीक है making or breaking of इसमें हम पढ़ेंगे fission of a covalent bond fission of a covalent bond fission of a covalent bond में क्या होगा हिटेरोलाइटिक fission इसमें भी दो टाइप की होगे पहला होगा fission मतलब एक cleave से दो पार्ट में divide होना कोवलेंट बॉन्ड के टू एटम्स हैं एंड वी क्लीव्स इन सच जवे की जो electrons हैं कोवलेंट बॉन्ड के वो शेयर हो जाएंगे आपको रुक्य मैं practically बताती हूं तो आपको समझ आएगा जैसे हिटेरो लाइटिक फिजन और इसको हम ये बोलते हैं अन सिमेट्रिकल अन समेट्रिकल फिजन भी बोलते हैं कोवलेंट बॉन्ड है ए और बीके बीच में और उसमें ऐसे पेर शेयर होएंगे कि एक बोल्ड एटम उसके पेर ले जाए इसको कहते हैं हिटेरो लाइटिक फिजन जैसे और एक्जंपल जैसे एँ है दो डॉटोट बी तो इसमें हिटेरोलाइटिक फिजन हुआ है हिटरोलाइटिक फिजन मैं शॉट में लिखना पूरा है इसको तो यहां से दोनों इलेक्ट्रोन इस तरफ चलेगा means यह क्लीव हुआ मतलब यह तूटा और यह इधर आया यह दोनों इलेक्ट्रोन एक इधर चलेगा आप ओ गया और बी नेगेटिव ली चार्जड ओ गया रहता है हिटरोलाइटिक फिजन को और इंडीकेट करता है हिटरोलाइटिक करते हैं तो इसमें क्या हो गया हम ऐसे निखेंगे वैन है भी इस more electro negative than A B ज्यादा electro negative हो गया है A से electro negative हो गया ऐसे ही ऐसे इसका opposite भी हो सकता है कि यहां से इसदर चले गया है और हिटेरोलाइटिक फिजन हुआ इसमें तो क्या हुआ A negatively charge होगे इसके पास दोनों electron आ गया प्लस यह दोनों electron इस तरफ आ गया इस तरह से ही बोलेंगे इसका है न तो अब इसके बोले A is more electro negative अब क्या हुआ वैन A is more electro negative than B इसमें A electro negative हो गया क्योंकि उसके वो ज्यादा charge हो गया उसके पास electron आ गया B के electron जब A के electron B के पास चला तो B electro negative हो गया है न A is shown above जैसे हमने अब यहाँ पर हम लिख सकता है A is shown above हिटरोलाइटिक फिजन क्या होता है charge species बनाता है charge species मतला cations and anions क्या बनाता है cations and anions बनाता है तीक है है ना जैसे हम कहते है na plus cl minus तो यह हो गया cations और यह anions जब एक दूसरे को इसको एक electron चाहिए इसको एक electron चाहिए आपस में जब sharing होई तो यह cations and anions बनाता है एक तरह से cations and anions बनाता है तो जब cations यह देगा इसको एक electron तो यह positive हो जाएगा और इसको मिलने से यह electro negative हो जाएगा chloride जो है तो इस तरह के just for example cations and anions समझाने लिगा है वाकी यह हमारा heterolytic fission इस तरह से होता है जिसमें एक जो item है दूसरे को पूरी तरह से bonding मनाते है दूसरे को वो सारे के सारे अपना share दे देता है दूसरे item को ओके यह तो proper sharing है इसने भी दिया इसने भी दिया बराबर sharing है कि just cations and anions समझाने के लिए मैंने करें तो इस तरह की bonding को heterolytic cations and anions किसले बताया है आपको जिससे आप पता लगे कि charging जब होती है तो cations and anions बनता है जब बीचा equally share हो unequally share हो तो भी ओके